स्थीधी जिला में एक बे फेर से एक बड़ा एक्सिडेंट भाव है बीते 24 घंटा में आपना का बताई के डूइट एक्सिडेंट लगातार हो चुका रफ्तार के कार नहीं थमत रहागा है बीती रात साड़े दस बजे सतना तरप से ही रामपूर भगलान होई कि एठे बस आबत रहे जाउन के पनवार स्कूल के सामने आई के उखर ब्रेक फैल हो जाता है अब वह एक्सिडेंट के सिकार हो जाती वह बस मां 15 लोग घायल हो जा है के बारातिन का ही लाइके ही वह बस चली जात रही है बारातिन का लाइके गह रही है आउं बारातिन का लाइके लवटत रही है चवने वाहीं मजहुली के पास पोरी रामपूर के पास मजहुली थाना छेत्र के अंतरगत वह बस फिर से हाथ से के सिकार हो यही अपने का बताई के सक्टी ट्रेवल्स बस कमांग एंपी तिरपन जीड ए नवासी उनहत्तर आई जहुन के सिहावल के हिनाउती के ही जैस्वाल परिवारन के ही बरात लई के गहरी है कुस्मी कुस्मी से ही अधिया बायास मजहुली सीधी चल्लवटी आवात रही है जहुने के ही पोड़ी रामपूर के पास बस आ रहाती गर्जभार्ट वाले बस के सामने आ जा थे घंगधार लेखा रही खातली बस एकसिडेंट के सिकार हुए जालि सीखरू जाती एक बस के चपेट जाते गर्जबा decree एक ब्यक्ति आपन जान खो दे थे भाई दूसर उप्चार खातीर ओकर रेफर के दिन जात भाई जो मृतक है भाई पुष्टी नहीं हो पाई आए कि मृतक को आए जो ने कहीं है अब पुलिस लगातार पता कह रही है कि आखिर यह मृतक को आए यह एक्ठी 24 घंटा माही स्थाय कि है इसमें हमने देगी लगातार जो बसों के फिक्नेश थे जाने स्कूली पड़ हो यातरी बसों उसके फिक्नेश के लिए म avyant की रुप में कामा ऊक्ष्टायात विभाग परिरहन विभाग फिलिस विभाग और अन्य राजस्तवकर दिकारी करमचारी इसमें पुजिन आस्पताल में ट्रीटमेंट देके और उनको रवाना किया गया यह फिटनेस के लिए ड्राइबरों के भी टेस्ट और अगर उसके कुछ ट्रेनिंग वगएर हो सकती है कांसलिंग सेशन बीच-बीच में हो सकते हैं इसके लिए भी आंचलाने का प्रियास किया गया सड़क से सुटे हुए पैलेस बन चुके हैं सर और हाइवी में भी लगे हुए काई पैलेस ऐसे नजर आते हैं एकल जिसले के सब्रगटना गटित हुई है खुदना खास्ता वो अगर बस राइवर रास्तों के आस पास जो इस तरह के बड़े इवेंट वाले मेरेज हॉल ह हो या हो वो रास्तों को ग्लॉक ना करें और जो भी इवेंट्स हों वो रास्ते के बगल में हूं इसके लिए सभी जो मेरेज हॉल संचालक हैं और जो हॉल वगरा के लोग हैं उनके साथ एक तवरित गती से चर्चार और प्रसिक्शन सथ्राइव कर लिया जाएगा उनको कि इस बात से सुचना दे दी जाएगी साथ सुरक्षा समीती बैठक में भी इसको मुद्दे को उठाया जाएगा और अगर कोई इसका लंगन करते हैं तो उसको वहां से हटवाएगा